Hello guys, I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज की सेशन में बात करेंगे यूपी पॉलिटेक्निक स्कॉलरशिप के नए स्टूडेंट्स के बारे में, वो भी फर्स्ट सेमेस्टर वाले के बारे में, जिनका अभी अभी एडमिशन हो रहा है या एडमिशन हो चुका है। और वो स्कॉलरशिप की जो डेट है वो लगभग तीस नवंबर तीस अक्टूबर तक ही दिखाई दे रही है और जो सबमिट करने का डेट है वो लगभग दस नवंबर के बीच में है, ठीक है। तो आप सभी के दिमाग में ये चल रहा है कि मेरा स्कॉलरशिप का फॉर्म कैसे होगा ऑनलाइन, क्या मुझे स्कॉलरशिप मिलेगी या नहीं, इसके बारे में आप सभी के सारे डाउट क्लियर करूंगा। सबसे बड़ा डाउट है ENROLLMENT NO। ENROLLMENT NO को लेकर बहुत लोग परेशान हैं, ये होता क्या है एक्चुअल में, ये भी चीज़ें उनको नहीं क्लियर हो रही हैं और इनके बिना स्कॉलरशिप का फॉर्म ऑनलाइन होगा या नहीं। तो इन सब डाउट को क्लियर करूंगा, बिल्कुल आप सभी समझ जाओगे, इसके बाद आप परेशान नहीं होगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। चलिए अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। साथ में फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए बता दूं कि क्रैश कोर्स लॉन्च कर दिया है इस चैनल पर, तो उस क्रैश कोर्स में आप ज्वाइन होकर के अपनी तैयारी को भरपूर कर सकते हैं, क्योंकि आप सभी के पास इस बार टाइम बहुत कम है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हो गए, क्वेश्चंस बैंक की पीडीएफ सब आप सभी को टेलीग्राम चैनल में दे दी है, तो वहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को ले लीजिए आप टेलीग्राम चैनल से, आप सभी वहाँ से विद्या क्वेश्चन बैंक वगैरह को ले लीजिए, तो और अपनी तैयारी को अच्छी तरीके से भरपूर तरीके से कीजिए और क्रैश कोर्स के माध्यम से। तो चलिए पॉलिटेक्निक के फर्स्ट सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स के लिए पहले बता लूँ कि ENROLLMENT NO एक्चुअल में है क्या। देखिए ENROLLMENT NO जो होता है वो आपके फॉर्म भरने के बाद bteup से मिलकर आता है, ठीक है। तो उसी सीधा कॉलेज वालों को आएगा और आई थिंक आप सभी को कॉलेज में ग्रुप बना दिया गया होगा, व्हाट्सएप ग्रुप, जिसमें आप सभी जुड़े होंगे, तो उसमें वो सेंड किया जाता है, ठीक है। तो ENROLLMENT NO यहाँ से नहीं बनता, ENROLLMENT NO जो होता है वो तीनों साल एक ही रहता है। मतलब जब आप सभी फर्स्ट ईयर में जो ENROLLMENT NO है वही आपका सेकंड ईयर में, वही थर्ड ईयर में होने वाला है। तो ENROLLMENT NO जो है वो bteup से मिलकर आता है। तो bteup आप सभी को ENROLLMENT NO प्रोवाइड करती है कब, जब आपका यहाँ से फॉर्म सबमिट किया जाता है। वो फॉर्म सबमिट करने की जो डेट चल रही है वो पंद्रह नवंबर लास्ट है, ठीक है। तो आप सभी को पंद्रह नवंबर के पहले ENROLLMENT NO नहीं मिलने वाला है। अब बात करते हैं स्कॉलरशिप कि फॉर्म ऑनलाइन करने में क्या प्रोसेस होगा कि ENROLLMENT NO आप सभी को नहीं मिला है तो क्या इसके बिना स्कॉलरशिप नहीं आएगी। तो देखिए स्टूडेंट्स, जितने फर्स्ट सेमेस्टर वाले हैं उनका जो स्कॉलरशिप आता है उनके ट्वेल्थ के बेसिस पर आता है और आपके जीकप के ENROLLMENT, जीकप के रोल नंबर के आधार पर आता है। इसके बारे में आप सभी बेझिझक टेंशन फ्री रहिए कि आप सभी को फर्स्ट सेमेस्टर में ENROLLMENT NO मिलेगा तब आपकी स्कॉलरशिप आएगी, ठीक है। तो जो कुछ होता है आप सभी का वो जीकप के रोल नंबर के आधार पर, जीकप के रैंक के आधार पर और आपके लास्ट ईयर यानी ट्वेल्थ या टेंथ के मार्क्स के आधार पर मिलता है स्कॉलरशिप, ठीक है। तो इसके प्रोसेस के बारे में बहुत सारी वीडियोस मैंने बनाई है, उसको भी समझ लीजिए और इस वीडियो के अंदर भी समझ लीजिए। इतनी बात आप सभी के दिमाग में क्लियर हो गई होगी कि बिना ENROLLMENT NO के भी आपका स्कॉलरशिप का फॉर्म भरा जाता है और भरा जाएगा भी, ठीक है।
और आपके स्कॉलरशिप के फॉर्म के भरने में आप सभी को ENROLLMENT नंबर का इतना बड़ा इंपॉर्टेंस नहीं है, ठीक है। ENROLLMENT नंबर का इंपॉर्टेंस होता है हम जैसे सेकेंड ईयर या फाइनल फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो वहाँ पर ENROLLMENT नंबर का ऑप्शन आता है, ठीक है। जब मैं फर्स्ट ईयर का फॉर्म फिल हुआ था तो उसमें जीकप का रोल नंबर पड़ता है और उसी के बेसिस पे आप सभी की स्कॉलरशिप आती है। जब सेकंड ईयर में आप रिन्यूअल करने लगोगे तो वहाँ पर जीकप का रोल नंबर आपको शो करेगा और उसकी जगह पर आपको ENROLLMENT नंबर डालना होता है। क्लियर हो गई आप सभी को बात? तो आप सभी के दिमाग में जो डाउट था कि ENROLLMENT नंबर के बिना हमारा कुछ नहीं होगा, तो ENROLLMENT नंबर के बिना ही होगा, मतलब आप सभी का जीकप के रोल नंबर के आधार पर सब कुछ होने वाला है। और जो आपका ENROLLMENT नंबर आएगा लगभग पंद्रह नवंबर के बाद कभी भी आएगा, आपके कॉलेज टू कॉलेज वेरी करेगा कि कौन कब दे रहा है, ठीक है। तो समझ गए कि फॉर्म भरने की जो पहले लास्ट डेट है वो पंद्रह नवंबर है, तो वहाँ पर फॉर्म पंद्रह नवंबर तक सबमिट होंगे आप सभी के, उसके बाद सब कुछ होगा। ये कौन सा फॉर्म सबमिट हो रहा है? ये फॉर्म सबमिट हो रहा है आपके एग्जाम वाला फॉर्म, ठीक है। तो जो एग्जाम का फॉर्म होता है यहीं से सबमिट होता है, यहीं से ENROLLMENT नंबर आता है और ENROLLMENT नंबर के ही दम पर आप सभी का जो रिजल्ट होता है bteup का, वो तीनों ईयर का चेक होता है, मतलब सब कुछ ENROLLMENT नंबर की कहानी है, ठीक है। और आप सभी स्कॉलरशिप की फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो उसमें ध्यान दीजिएगा कि आधार कार्ड से आपका बैंक लिंक होना चाहिए, आपके मोबाइल नंबर से आपका आधार कार्ड लिंक होना चाहिए। तो इन सब चीज़ों को आप सभी को ध्यान में रखते हुए आपकी स्कॉलरशिप को फॉर्म को ऑनलाइन कराना है। ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा, आप सभी का डेटा अच्छा होना चाहिए, फिल होना चाहिए। और चौथा, आय प्रमाण पत्र जो होता है वो आप सभी का वैलिड तीन साल के अंदर का होना चाहिए, तभी आपकी स्कॉलरशिप आएगी, वरना आप सभी को थोड़ी बहुत भुगतान करनी पड़ सकती है। तो इस बात को आप सभी ध्यान में रखते हुए अपने इस काम को करिए और जो भी डाउट हो कमेंट बॉक्स आप सभी के लिए खाली है, वहाँ पर जाकर के पूछ सकते हो। तो मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, love you all.